Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता होगा we are dealing with 10 AM daily series. तो आज उसका LECTURE वो 129th है और आज का जो Cut off होने वाला है that is going to be 8 Marks. तो हम अपने लेक्चर्स को स्टार्ट कर रहे हैं और देखते हैं आज हमारा कौन-कौन Cut off को क्लियर कर पाता है। ठीक है, अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं बन रहे हमारी वेबसाइट को जरूर विजिट करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपनी वेबसाइट का लिंक दे रखा है जहां पर आपको Complete Course और इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स रिलेटेड क्वेरी आपको वहां पर आपके सॉर्ट आउट हो जाएगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन जो है that is regarding a famous operation that is known as operation breathing space. ठीक है, ये ऑपरेशन रिसेंटली हेल्ड किया गया था। तो याद रखिएगा पूछा गया is associated with which countries, India Israel, second है Pakistan China, India and China या यूएस एंड रशिया। मैं थोड़ा हेल्प कर देता हूँ आपकी। ऑपरेशन ब्रीथिंग स्पेस जो है याद रखिएगा जो कोविड अपना कोरोना वायरस वर्ल्ड में फैला हुआ है उस टाइम पर याद रखिएगा टेस्टिंग बढ़ाने के लिए, ठीक है, आपको पता होगा टेस्टिंग की बहुत बात चल रही थी कि टेस्टिंग बढ़ाई जानी चाहिए। तो किसी कंट्री ने india के साथ मिलकर याद रखिए टेस्टिंग स्किल्स बढ़ाने की ऑपरेशन चलाया था, इसे कह रहे हैं ऑपरेशन ब्रीथिंग स्पेस। तो india तो एक कॉमन कंट्री मैंने आपको हिंट दे दी है, इसका मतलब इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो india इसराइल या india एंड चाइना होगा। आई होप आप गेस कर सकते हैं कि कौन सी कंट्री हो सकती है जिसे कोविड में india की याद रखिएगा जो टेस्टिंग है उसको बढ़ाने की बात की है। तो correct answer option number A है, that is India and Israel. तो याद रखिए that operation is known as operation breathing space. Okay, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसराइल की टीम ने डीआरडीओ के साथ मिलकर डेवलप किया था रैपिड टेस्टिंग फॉर कोविड नाइनटीन। तो किस तरह रैपिड टेस्टिंग की जा सकती है फॉर कोविड नाइनटीन, तो that operation is known as operation breathing space. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Question number second. Question second is regarding Indian polity, regarding administrative tribunals. Okay, शायद आपने सुना होगा ये एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स के बारे में। ओके, तो स्टेटमेंट यहाँ पर आपसे पूछा गया है, तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, पहला स्टेटमेंट है these were added in the constitution by forty second amendment act. ठीक है, पहले तो आप मुझे बताइए ये अमेंडमेंट फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट किस year में हुआ था, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। तो ये बात क्या ये सही है, ये आपको बताना है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स के बारे में। इसका मतलब ट्राइब्यूनल्स पहले से नहीं थे एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स, उनको बाद में ऐड किया गया है अकॉर्डिंग टू फर्स्ट पॉइंट, अगर हम इसको सही मानते हैं तो। सेकंड है जो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स हैं they can only be constituted for matters related to public service of centre and states. तो सिर्फ पब्लिक सर्विसेज के याद रखिएगा मैटर्स को डील कर सकती है सेंटर और स्टेट के लिए। ओके, थर्ड स्टेटमेंट है जो ट्राइब्यूनल्स हैं administrative tribunals, they will follow the principle of natural justice. Okay, so these are the three statements, आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। आप मुझे ये भी बताइए जो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल है वो किस पार्ट में मेंशन है, ठीक है, जो ट्राइब्यूनल्स का पार्ट है वो किस पार्ट में मेंशन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ठीक है, तो याद रखिएगा फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट किस year में हुआ और एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स जो है वो किस पार्ट में एडेड है कॉन्स्टिट्यूशन के, वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे।
फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, याद रखिएगा फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट के थ्रू ही ऐड किया गया था। थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट है, they follow the principle of natural justice, ठीक है। जो सेकंड पॉइंट है वो रॉन्ग है, याद रखिएगा सिर्फ पब्लिक सर्विस के मैटर को डील नहीं करता, even local bodies, public corporation, इन सब के मैटर्स को भी याद रखिएगा डील करता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ है that is 1 and 3, option number A. मैंने ऑलरेडी ये ट्राइब्यूनल्स पढ़ाया हुआ है, तो आप वेबसाइट पे जाकर हमारे पॉलिटी के लेक्चर्स देखेंगे, वहाँ अपडेटेड लेक्चर्स, वहाँ मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है ट्राइब्यूनल्स, ठीक है। थोड़ा सा बेसिक मैंने कवर कर दिया है कि, अ, पार्ट, चलिए दो आर्टिकल हैं 323A, 323B, याद रखिएगा दोनों इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। 323A जो है that deals with administrative tribunals और 323B tribunals with other matters, okay, ये आपको याद रखना है। और ये मैंने लिख भी रखा है, they are deal with what, local bodies, public corporation, other, other public authorities. तो सिर्फ याद रखिएगा, पब्लिक सर्विसेज से नहीं, अदर मैटर्स को भी डील करता है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, अ, ये रिसेंटली न्यूज में था, तो क्वेश्चन यहाँ पर यूनेस्को से रिलेटेड, ओके। कमेंट बॉक्स में आप मुझे यूनेस्को किस year में फॉर्म हुआ और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, किस year में यूनेस्को फॉर्म हुआ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ओके। दो स्टेटमेंट है, पहला है यूनेस्को ने रिसेंटली लॉन्च किया है, अ, बांगा बंधु शेख मुजीबुर रहमान प्राइज, ठीक है, ये लॉन्च किया है in the field of advance agriculture, agriculture की फील्ड में, first statement. Second statement, UNESCO ने 2021 को डिक्लेयर किया है international year of creative economy for sustainable development, okay. तो आपको बताना which among the following statement are correct, recently news में थे, ओके। आई थिंक कुछ लोग सोच रहे होंगे यस अभी सर शेख मुजीबुर रहम-, रहमान के नाम पे ही अभी यूनेस्को ने अवार्ड घोषित किया है, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट होगा, बट फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, याद रखिएगा। यूनेस्को ने घोषित तो किया है but it is not on the field of advance agriculture, advance agriculture की फील्ड में नहीं है, ओके। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट सही है, international year of creative economy for sustainable development ही 2021 डिक्लेयर किया गया है। तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर बी है, दैट इज 2 ओनली। तो फर्स्ट जो पॉइंट है उसको मैं क्लियर कर देता हूँ। जो फर्स्ट पॉइंट है क्या, यूनेस्को ने लॉन्च किया, ऑफकोर्स एक प्राइज दिया जाएगा for creative economy, not for advance agriculture, creative economy के टर्म्स में, और जिसका नाम होगा याद रखिएगा बांगा बंधु शेख मुजीबुर रहमान, ठीक है। आपने पढ़ा होगा इनके बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है। याद रखिए ये अवार्ड व-, हर 2 साल में एक बार दिया जाएगा, ओके। और, अ, जो, अ, क्रिएटिव एंटरप्रेन्योरशिप होती है, याद रखिएगा जो यूथ होते हैं क्रिएटिव एंटरप्रेन्योर्स की ओर मूव करें, बिजनेस की ओर मूव करें, उनको देखते हुए हर 2 साल में ये अवार्ड दिया जाएगा उनमें से किसी को, ठीक है। और 2021 मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी डिक्लेयर किया गया है। बांग्लादेश की मैंने आपसे कल करेंसी पूछी थी, बहुत लोगों ने करेक्ट आंसर बताया था। आपको बता दूं अभी शेख हसीना जो है वो एट प्रेजेंट बांग्लादेश की क्या है, प्राइम मिनिस्टर है, और मुजीबुर रहमान जो है he was the first prime minister of Bangladesh, that is also very important, okay. चलिए आगे मूव करते हैं, that is question number fourth. Question number fourth है कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड्स, ठीक है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में CATS भी कहते हैं, ओके। तो पूछा गया which among the following statement is correct regarding to CATS। पहला स्टेटमेंट है ये CATS is a set of criteria Which allows tiger sites to check if their management will lead to successful tiger conservation. तो ये चेक करते हैं क्या वहाँ का मैनेजमेंट, uh, विल चेक, ठीक है, if the management will lead to successful tiger conservation. तो याद रखिएगा पहला स्टेटमेंट है कि it set, uh, it is okay, it is a set of criteria, मतलब एक क्राइटेरिया सेट करते हैं which allows tiger sites to check if their management will lead to successful tiger conservation और नॉट, ठीक है। तो वहाँ का जो मैनेजमेंट है वो टाइगर कंजर्वेशन कर सकता है कि नहीं, उसके अकॉर्डिंग क्राइटेरिया सेट करता है CATS। ओके, सेकंड स्टेटमेंट है, लैंसडाउन फॉरेस्ट डिवीजन जो है ये एक india की ओनली साइट है जो कि CATS अप्रूव्ड है। ओके, तो दीज आर टू स्टेटमेंट, आपने शायद इसके बारे में नहीं सुना होगा CATS के बारे में, कोई बात नहीं, आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं क्योंकि करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट। ये Lansdowne forest division is at Uttarakhand, remember. तो अभी एट, एट प्रेजेंट अगर बात करूं तो वर्ल्ड में तीन जगह, तीन प्लेसेस ऐसी हैं जिनको CATS अप्रूवल मिला हुआ है, जिनमें से एक india में भी है, Lansdowne forest division that is at Uttarakhand. Okay, तो और ये भी सही है, CATS is a set of criteria, criteria set करते हैं विच अलाउ टाइगर साइट्स जो होती है टू चेक कि मैनेजमेंट वहां पर सक्सेसफुल टाइगर कंजर्वेशन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। ओके, तो दैट इज वेरी important. ओके, ये न्यूज में भी है इस साल, तो इसको जरूर एक बार गो थ्रू करिएगा। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आते हैं। डायरेक्ट पूछा गया global forest resource assessment report, ये रिपोर्ट जो है that is regarding the status and trend of world's forest resource. जो वर्ल्ड का फॉरेस्ट रिसोर्स है उसका स्टेटस और ट्रेंड के बारे में बताती है रिपोर्ट। तो पूछा गया रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, ऑप्शन है FAO, UNCCD, World Economic Forum या यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। तो कौन इसको पब्लिश करता है, that is very important. Okay, याद रखिए it is publish by World Food and Agriculture Organisation. Comment box में आप मुझे बताइए फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है ये किस year में फॉर्म हुए और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि food and agriculture organisation is very important organisation. Okay, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में आते हैं। This is regarding world geography. This is very very easy question. अगर आपको ऐसे questions नहीं बन रहे हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, तो वर्ल्ड ज्योग्राफी के लेक्चर जरूर देखें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ओके, लिंक दिया हुआ है माई वेबसाइट का। तो यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर के बारे में पूछा गया, which is very famous strait. तो पूछा गया किन दो कंट्रीज को सेपरेट करता है ये स्ट्रेट। ओके, तो चलिए स्पेन, अल्जीरिया, पुर्तगाल, अल्जीरिया, लीबिया, इजिप्ट या स्पेन एंड मोरक्को। इसमें तो, तो आपको आंसर करेक्ट देना ही है। प्लस मुझे आपको यही बताना है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर जो है दो लार्ज वाटर बॉडी को भी कनेक्ट करता है। वो दा-, दो लार्ज वाटर बॉडी कौन से हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, that is also very important. दो कंट्रीज को सेपरेट करता है ये तो आपको यहीं पर बताना है। आई होप जिस दो कंट्रीज को सेपरेट करता है आप गेस कर सकते हैं। Strait of Gibraltar is very important. Correct answer option number D है, that is Spain and Morocco. मैं आपको इसका डायग्राम दिखा देता हूँ। स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर ये देख सकते हैं, this is strait of Gibraltar, this is Spain, this is your Morocco. Spain is at Europe and Morocco is at Africa.
ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में रिगार्डिंग किगाली एग्रीमेंट के रिगार्डिंग स्टेटमेंट है। दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू। पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है जो किगाली एग्रीमेंट है, okay, it is an amendment in Kyoto protocol. Kyoto protocol का अमेंडमेंट है Kigali agreement. Okay, first point है। सेकंड लिखा है इस एग्रीमेंट के according member countries are expected to reduce the manufacture and use of hydrofluorocarbon by रफली 80 to 85% from the respective baseline till 2045. So this was second point. आपको बताना Kigali agreement, this is very famous agreement regarding environment. अगर एनवायरनमेंट पे पढ़े हम, ओके, करेक्ट आंसर यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। Kigali agreement whether it is related to Kyoto protocol, no, it is not regarding Kyoto protocol. Montreal protocol जो है उसका अमेंडमेंट है किगाली एग्रीमेंट, रिमेंबर। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। आप पढ़ेंगे किगाली एग्रीमेंट के बारे में तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, दैट इज टू ओनली। मैंने एनवायरनमेंट के लेक्चर्स में कंप्लीट कराया है, this is very famous. Kigali place जो है ये कहाँ पर लोकेटेड है, किस कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। किगाली एक प्लेस भी है जिसके नाम पर ये एग्रीमेंट हुआ है, ये कहां पर लोकेटेड है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ओके, और Montreal protocol, of course Montreal protocol deals with what, it deals with protection of ozone layer. तो याद रखिएगा ओजोन लेयर के प्रोटेक्शन से रिगार्डिंग है, that is Montreal protocol. Comment box में बताइए Montreal protocol came into force, मतलब लागू कब से हुआ था, केम इनटू फोर्स कब हुआ था, उस year का नाम, year मुझे मेंशन करिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है, that is also very important. चलिए क्वेश्चन नंबर एट्थ में आते हैं, that is regarding AIIB bank. सबसे पहले तो इस बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में अभी मेंशन करिए कि इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट तीन स्टेटमेंट दिए गए रिगार्डिंग AIIB। पहला है कि इसमें मोर देन 100 मेंबर कंट्रीज हैं। सेकंड है india एक लौती कंट्री है, only country which enjoys a permanent seat on the bank board of directors. Third, AIB does not have any members from outside Asia. Outside Asia को छोड़ के AIB bank में कोई मेंबर नहीं है। Okay, so which of the following is the correct option? I think आपको पता होगा एशिया से बाहर से भी बहुत से मेंबर्स हैं, तो थर्ड स्टेटमेंट तो रॉन्ग हो जाता है। और india सिर्फ एंजॉय नहीं करता, even China has that permanent seat of bank of directors, bank of board of directors, remember. तो India not only, China is also with them. तो सेकंड भी रॉन्ग है। First, yes, AIB have more than 100 member nations. Comment box बताइए अभी एट प्रेजेंट AIB में कितने मेंबर्स हैं, ये आप चेक कर सकते हो। हेडक्वार्टर दोनों आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, तो correct answer option number A है, that is one only. Okay, चलिए, और यही बता दीजिए मुझे अभी इस बैंक का हेड कौन है अभी, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में, who is the head of this bank right now. Okay, उसका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, that is also very important. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आते हैं, रिगार्डिंग एक बहुत फेमस स्पीशीज है इसको आप गूगल करके ज़रूर इसकी इमेज देखिएगा, शायद कुछ लोग डर भी सकते हैं इस इमेज को देख के और कुछ लोग डरेंगे नहीं, may be depends upon you. देखते हैं पहले वो किस, किस स्पीशीज की बात कर रहा हूं मैं। बोला गया है फर्स्ट स्टेटमेंट है कि पॉपुलरली नोन एज धमन, याद रखिए धमन के नाम से फेमस है ये, जो कि साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में इसको बोला जाता है। This is very famous, okay, Dhaman बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, ये क्विकली अडेप्ट कर लेता है, एरिड एरिया हो, चाहे ओपन फील्ड हो, फार्म लैंड हो, कोस्टल रीजन हो, फ्रेश वाटर, वाटर हो, ब्रैकिश वाटर वेटलैंड्स हो, वहां पर इजीली मिल जाता है आपको। ऐसी कंडीशंस में अडेप्टली अडेप्ट कर लेता है, इसको कोई दिक्कत नहीं होती है। थर्ड, इसको फार्मर्स फ्रेंड कहा जाता है, ठीक है, फार्मर का दोस्त कहा जाता है। तो ये कौन है? ऑप्शंस है कमॉन क्रेन, मैंग्रोव, याद रखिएगा रैट स्नेक या तो रेड राइस। तो these are the four, four options. ये दो की पॉइंट है यहाँ पर, फार्मर्स फ्रेंड ये की पॉइंट है, और इसको दामन कहते हैं। I think दामन अगर आपने सुना होगा तो इट वुड बी इजी, नहीं पता कोई बात नहीं है। इसका करेक्ट आंसर जो है वो है स्नेक, याद रखिएगा, it is a rat snake, remember. ये रैट स्नेक के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो एक्चुअली इसको फार्मर्स फ्रेंड इसलिए कहते हैं क्योंकि पॉइजनस नहीं होता, पहली बात तो याद रखिएगा पॉइजनस नहीं होता है, ठीक है। और याद रखिएगा इसको फार्मर्स फ्रेंड इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये जो रॉडेंट होते हैं, याद रखिए फील्ड्स में जो रॉडेंट होता है उसको याद रखना है आपको, ये हेल्प करता है उसको रिड अवे करने में, उसको खाता है ये, तो इसके रॉडेंट्स खत्म हो जाते हैं, याद रखिएगा। तो that is, this is very important, poisonous नहीं है तो इट इज गुड। तो Indian rat snake very famous, याद रखिएगा। तो इसके बारे में ही कैरेक्टर्स लिखिए, इसको लोकली हम धमन के नाम से भी जानते हैं। तो कभी आप इसकी इमेज देखिएगा तो ज़रूरी नहीं हर सांप जहरीला हो, है ना, डेंजरस हो, कभी-कभी इसको फार्मर्स फ्रेंड भी कहते हैं। This is a very tricky और important क्वेश्चन, ओके। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का wild life crime control bureau से रिलेटेड है। नाम से ही पता चल रहा है कि ये फाइट क्यों बनाया गया, to fight with organise wild life crime in India. जो वाइल्ड लाइफ क्राइम है उसको फाइट करने के लिए ये wild life crime control bureau establish किया गया था 2007 में। पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है regarding this, uh, wild life crime control bureau. First statement है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर स्टैब्लिश की गई है। Second, ministry of environment and forest के अंदर आती है। थर्ड, ये centralise wild life crime data bank जो है, याद रखिएगा, इसको स्टैब्लिश इसी ने किया, इसी बॉडी ने, wild life crime control bureau ने ही स्टैब्लिश किया है। तो कौन से स्टेटमेंट, जो तीन स्टेटमेंट है, कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है? तो yes, uh, first statement I think it's a statutory body, क्या ये सही है? आप गेस कर सकते हैं, yes it is the statutory body. क्या ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंदर आती है? Yes it comes under ministry of environment. और क्या इसने ये डाटा बैंक स्टैब्लिश किया है? बिल्कुल, centralise wild life crime data bank भी इसने स्टैब्लिश किया है। तो correct answer option number D है, that is 1, 2 and 3। I hope, uh, आपका क्वेश्चन सही हुआ होगा। ओके, एंड, uh, जो कट ऑफ था that is around, uh, 7 marks I think, 7 या 8 जो भी रहा होगा, I am just forgetting. Okay, तो याद रखिएगा जो भी कट ऑफ है, आई होप आपका वो कट ऑफ क्लियर हो गया होगा। ओके, अगर आपको कोई डाउट क्वेरीज है कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं। इसकी PDF चाहिए, व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, व्हाट्सएप नंबर दिया है, आप वहाँ से नंबर लेके व्हाट्सएप कर सकते हैं। और हमें क्या कहते हैं, इस PDF के लिए आप हमें Whatsapp कर सकते हैं, हम आपको ज़रूर ग्रुप पे ज्वाइन कर, करा देंगे। ओके, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है लाइक शेयर ज़रूर करते जाएं, एटलीस्ट लाइक शेयर तो आप कर ही सकते हैं, और कमेंट ज़रूर करें, जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे उनको ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। Thank you.